Hello guys, Mahaveer Jangid here and ये है हमारा Current Affairs का टेस्ट सीरीज नंबर टू। इसके पहले हमने टेस्ट सीरीज नंबर वन में अराउंड टेन क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए हैं और अब हम जो आगे इलेवंथ नंबर क्वेश्चन से आगे कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number eleven, which Indian newspaper that was being published in the United States for fifty years has ceased its printing? यानी यूनाइटेड स्टेट्स में एक इंडियन न्यूज़पेपर था जो कि पिछले पचास वर्षों से वहाँ पे उसकी जो है पब्लिशिंग हो रही थी, उसने अपना पब्लिकेशन हमेशा के लिए बंद कर दिया। तो ये अभी फिलहाल न्यूज़ में था, कोरोना एपिडेमिक की वजह से उसने अपना प्रिंटिंग जो है एडिशन बंद कर दिया। तो ये कौन सा न्यूज़पेपर है, आंसर देने की कोशिश कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर है ए। देख लेते हैं आंसर ए। यहाँ पे ध्यान रखना है कि देखो ये कोरोना आउटब्रेक जो हुआ है, कोरोना वायरस आउटब्रेक हुआ यूएसए में, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में वहाँ पे लोग जो है इन्फेक्टेड हुए हैं। और यूएस में आप देखोगे सबसे ज़्यादा अगर हम कहें कोरोना वायरस के जो है पेशेंट्स कहाँ पे, वहीं पे है। और यहाँ ये देखो, यहाँ पे जो ये न्यूज़पेपर जो है ये कि, किसने पब्लिकेशन इसका स्टार्ट किया था, इंडियन अमेरिकन पब्लिशर जो कि नाम है उसका गोपाल राजू, और नाइनटीन सेवनटीन में इन्होंने स्टार्ट किया था। और ये इंडिया अब्रॉड जो न्यूज़पेपर जो है ये वाला, ये ओल्डेस्ट इंडियन न्यूज़पेपर है जो कि नॉर्थ अमेरिका में पब्लिश हो रहा था। तो गाइज यहाँ पे अगर न्यूज़पेपर की बात आई गई है ओल्डेस्ट की, तो यहाँ पे एक चीज़ आपको और बता दूँ कि अगर मैं कहूँ एशिया या फिर इंडिया का सबसे ओल्डेस्ट न्यूज़पेपर कौन सा है, तो गाइज यहाँ पे इसका आंसर होगा द मुंबई समाचार। मुंबई समाचार ध्यान रखना है कि ये गुजराती लैंग्वेज में जो कि ये पब्लिश होता है, ये गुजराती लैंग्वेज। और इसका पहले नाम जो था बॉम्बे समाचार था, जो कि 1822 में ये स्टार्ट हुआ था ये। और जैसे ही बॉम्बे का नाम मुंबई हुआ तो इस न्यूज़पेपर ने भी अपना नाम चेंज करके मुंबई कर लिया। तो ये जो है अराउंड 193 इयर्स जो है इसको हो गए हैं, अभी भी ये इसका जो प्रिंटिंग चालू है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखना, अगर हम बात करें कि इंडिया का ओल्डेस्ट न्यूज़पेपर कौन सा है तो मुंबई समाचार। लेकिन अभी हाल फिलहाल में अमेरिका में एक न्यूज़पेपर जो है जिसने अपना पब्लिकेशन बंद कर दिया वो होगा India abroad. Question number twelve, according to the recent announcement from the Ministry of Petroleum and Natural Gas, which country has assured uninterrupted supply of LPG to India? यानी इन ये जो लिस्ट दे रखी है इनमें से कौन सा ऐसा देश है जिसने हमें जो है इंडिया को बिना किसी रोक रोकथाम के एलपीजी का जो है सप्लाई देने के वादा किया है। आंसर देने की कोशिश कीजिए।
तो इसका correct answer A Saudi Arabia. अब सऊदी अरेबिया, यहाँ पे ध्यान दीजिए, हम थोड़ा लोकेशन देख लेते हैं। सऊदी अरेबिया देखो, यहाँ पे ये हमारा प्यारा भारत, यहाँ से है ये सऊदी अरेबिया, ठीक है। तो सऊदी अरेबिया जो है वेस्ट एशिया में आता है। वेस्ट एशिया में अगर मैं बात करूँ, ये ईस्ट है, ये वेस्ट एशिया का पार्ट है सऊदी अरेबिया, और इसकी कैपिटल जो है रियाद है। और ये इसके देखो, इसके एक साइड से रेड सी जो है और एक साइड से पार्शियन गल्फ जो है, ये दोनों साइड से है और उसके सामने अरेबियन सी है। तो इसका लोकेशन ध्यान रखिए और इसका कैपिटल ध्यान रखिए। और अभी यहाँ पे आपको एक, एक चीज़ और बता दूं, जैसे इंडिया में प्राइम मिनिस्टर होते हैं वैसे ही सऊदी अरेबिया में प्रिंस होते हैं। तो सऊदी अरेबिया का जो प्रिंस अगर बात करूं तो सऊदी अरेबिया का प्रिंस कौन है? मोहम्मद बिन सलमान। अब इनका पूरा नाम है, अभी आपको याद नहीं रहेगा ये, सिर्फ इतना ध्यान रखिए मोहम्मद बिन सलमान जो है ये जो पर्सन है ये सऊदी अरेबिया का एट प्रेजेंट में प्रिंस है। और सऊदी अरेबिया और इंडिया के अभी रिलेशन बहुत अच्छे हैं अभी, ठीक है। तो इसने वादा किया है इंडिया को कि आप बेफिक्र रहिए, आपको एलपीजी की मैं सप्लाई आपको देते रहूँगा। और इवन आप देखोगे जो हमें स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व्स है हमारे इंडिया में, उनके लिए भी ये काफ़ी जो है सप्लाई दे रहा है। और यहाँ पे देख लेते हैं, देखिए स्ट्रेटेजिक रिजर्व बात करूँ, इंडिया में अभी एट प्रेजेंट में टोटल थ्री स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम यानी क्रूड ऑयल रिजर्व्स है। ये स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स क्या होते हैं कि अगर जैसे कुछ इंडिया को कुछ प्रॉब्लम हो गई, अभी जैसे कोरोना एपिडेमिक है, इंडिया कहीं जा नहीं सकता, तो अपने यहाँ पे इंडिया में ही ये कुछ अलग अलग जगह पे पेट्रोलियम्स के जो रिजर्व्स बना के रखता है, ताकि अगर कुछ जैसे वॉर भी हो गया तो इसको अगर बाहर नहीं भी जाना तो अपने यहाँ पे एक सफिशिएंट मात्रा में उनको क्रूड ऑयल की सप्लाई होती रहे। तो ये ये स्ट्रेटेजिक रिजर्व बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये एट प्रेजेंट में अगर बात करूँ, एट प्रेजेंट में तीन तो बन चुके हैं और जो कि फंक्शनिंग है, और दो जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन कौन से हैं, यहाँ पे नंबर वन देखिए आप, नंबर वन जो है विशाखापत्तनम जो कि आंध्र प्रदेश में है, नंबर टू मंगलुरु जो कि कर्नाटक में है, और नंबर थ्री जो है पादूर जो कि कर्नाटका में है। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि तीन तो हमारे ये ऑलरेडी पूरे रेडी हो गए हैं, ठीक है, लेकिन अंडर कंस्ट्रक्शन है एक तो चांदी खोल जो है ये ओडिशा में, और एक पादूर जो है कर्नाटका में फिर से एक अंडर कंस्ट्रक्शन है। ध्यान रखना है कि ये जो है, ये वाला जो है चांदी खोल वाला सबसे बड़ा होगा, ये अभी अंडर कंस्ट्रक्शन लेकिन ये सबसे बड़ा होगा। और फिर आते हैं हम यहाँ पे, देखो क्वेश्चन में बात आ गई एलपीजी की, तो हम एलपीजी के बारे में देख लेते हैं। एलपीजी का फुल फॉर्म जो है वो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, और इसके अलावा एक और गैस होती है जिसमें हम काफ़ी कंफ्यूज कर जाते हैं, वो है सीएनजी यानी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। तो अब ये दोनों में डिफरेंस क्या है ध्यान दीजिए यहाँ पे। पॉइंट नंबर वन, एलपीजी जो है एक ये नॉर्मल टेम्परेचर पर तो गैस रहेगा, लेकिन इसको ज़्यादा अगर प्रेशराइज करेंगे तो ये लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। बट जो सीएनजी जो है, सीएनजी गैस ही रहेगा, चाहे नॉर्मल टेम्परेचर हो चाहे अंडर प्रेशर हो। और दूसरा पॉइंट ये है कि जो एलपीजी जो है ये फ्लेमेबल ब्लेंड है। फ्लेमेबल ब्लेंड यानी ये जलता है, ज्वलनशील है, और इसको यूज़ कर देते हैं हीटिंग्स में, कुकिंग्स में।
ऑटोमोटिव अप्लायंसेस में। ये हाइड्रोकार्बन गैसेस का ये है कॉम्बिनेशन होता है। दूसरे साइड में जो सीएनजी जो है ये एक क्लीन फ्यूल के रूप में उपयोग किया जाता है। ये मीथेन जो है, मीथेन का ही ये जो है एक दूसरा रूप है और इस इसको क्लीन फ्यूल होने की वजह से इसको डीजल और गैसोलीन का अल्टरनेटिव के रूप में भी यूज़ किया जाता है। इससे से खाना भी बनाया जा सकता है, एलपीजी के रूप में इसको उपयोग किया जा सकता है। तो ये आपने अभी ये जो है क्वेश्चन है, इसमें आपने देख लिया सऊदी अरबिया के बारे में हमने डिस्कस किया, वहाँ के जो प्रिंस है, वहाँ का लोकेशन है, ठीक है, और उसका जो है अलग कंट्रीज जो है उसके साइड में वो हमने डिस्कस किया। और फिर हमने एलपीजी जो है इसके बारे में और L LPG and CNG ये भी हमने डिस्कस किया। और हमने एक स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व जो है उसके बारे में भी डिस्कशन किया। तो यहाँ पे हमने बहुत सारे डाउट्स क्लियर कर लिए हैं। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। Question number thirteen, stranded in India is a portal launched by which union ministry to help foreign tourists who are stranded in the country amid the prevailing lockdown. तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि स्ट्रैंडेड इन इंडिया एक पोर्टल लॉन्च किया गया है, कोई आ, हमारे इंडिया में कोई एक मिनिस्ट्री जिसने लॉन्च किया है, और ये कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है और ये क्यों लॉन्च किया, क्योंकि ये लॉकडाउन हमारा चल रहा है इसलिए। तो यहाँ पे इंडिया में जो लोग आए थे टूरिस्ट, अगर हम बात करें तो लॉकडाउन की वजह से और जो है हम अगर के एयरवेज जो है उसको उसको बंद कर दिया गया, उसकी वजह से ये इंडिया छोड़कर बाहर नहीं जा सकते, अभी यहीं पे स्टैंडर्ड हो गए, यहीं पे फंस गए हैं। इनके लिए एक पोर्टल लॉन्च किया गया है ताकि इनके बीच में कोऑर्डिनेशन कम्युनिकेशन बना रहे और अदर कंट्रीज के जो लोग हैं जिनके जहाँ से ये आए हैं उनके बीच में भी एक जो है कम्युनिकेशन जो है बना रहे। तो ये जो है ये स्टैंडर्ड इन इंडिया ये पोर्टल किसने लॉन्च किया, कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है, ये आपको आंसर देना है। तो आंसर देने की कोशिश कीजिए। You have three seconds. So the correct answer will be B. Ministry of tourism जो है इसने एक पोर्टल लॉन्च किया जिसका नाम है stranded in India. Next question number fourteen, under operation Sanjeevani India has supplied essential medicine and food grains to which country. देखो ऑपरेशन संजीवनी जो है हमने किस कंट्री को, किस देश को जो है मेडिक मेडिसिन और फूड ग्रेन्स यानी खाने की जो चीज़ें उपलब्ध कराने के लिए शुरू किया है, तो इसका आंसर देने की कोशिश कीजिए। So the correct answer will be D. देखते हैं कैसे, यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर जो है डी है। अब यहाँ पे क्वेश्चन में देखिए मालदीव्स की बात हो रही है, तो मालदीव्स के बारे में हम थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए मालदीव जो है ये इंडियन ओशन में आता है। यहाँ पे देखिए ये मैप है, ये हमारा प्यारा भारत, यहाँ पे श्रीलंका, और यहाँ पर है ये छोटा सा जो है आइलैंड है, यानी ये कंट्री है, ये है मालदीव्स।
मालदीव्स के बारे में समझ लेते हैं थोड़ा। देखो इसका लोकेशन कहाँ पर है? साउथ एशिया में है, यानी एक साइड में इसका जो है इंडियन ओशन है यहाँ पे और एक साइड में अरेबियन सी है। और इसके प्रेसिडेंट जो है उनका नाम है इब्राहिम मोहम्मद सोहिल, इनके प्रेसिडेंट है। रिलीजन मालदीव में कौन सा है? रिलीजन है इस्लाम है। और फैक्ट्स कुछ देख लेते हैं। और जो ये जो है स्मॉलेस्ट कंट्री इन एशिया, ये एशिया की सबसे स्मॉलेस्ट कंट्री, सबसे छोटी कंट्री अगर हम एशिया की बात करें तो होगा मालदीव्स। और हम अगर वर्ल्ड की, वर्ल्ड की अगर मैं कहूँ सबसे स्मॉलेस्ट कंट्री कौन सी है तो उसका नाम होगा वेटिकन सिटी, वेटिकन सिटी। तो अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पर। International Olympic Committee IOC shifted the Tokyo Olympics to July 2021. In which country is the headquarters of the IOC located? Headquarters जो है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का कहाँ पर है, ऐसा इनका पूछना है। तो इसका आंसर देने की कोशिश कीजिए। So the correct answer will be C, Switzerland. देखते हैं कैसे। ये देखिए इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है इसका ये लोगो है, ये ऑफिशियल लोगो है। इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है और ये फाउंडेड इन 1894 में इसका इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, इसकी स्थापना हुई थी। और ये रिस्पॉन्सिबल है for organising modern summer and winter Olympics, यानी कि जो समर में और विंटर सीजन में जो ओलंपिक्स होते हैं उनको ऑर्गेनाइज करने के लिए ये रिस्पॉन्सिबल है। यहाँ पर गाइस ध्यान दीजिए, एक ऑडी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, उसका लोगो भी ऐसा ही हमें लगता है कि ऐसा सिमिलर ऐसा ही होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। उसमें फोर रिंग्स होते हैं और ये जो है ऐसे एक सीक्वेंस में होते हैं, लाइन में होते हैं, तो वो ऑडी का सिंबल हो जाएगा। बट अगर हम कहें इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी तो उसका लोगो ऐसा होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 16, the report titled ease of doing business has been released by which global organisation? यानी यहाँ पर पूछ रहे हैं कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस नाम की जो रिपोर्ट है ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने इशू की है, तो आंसर दीजिए। You have 3 seconds. So the correct answer will be A, World Bank. World Bank, यहाँ पे देखिए वर्ल्ड बैंक के बारे में कुछ समझ लेते हैं। वर्ल्ड बैंक का ये हेडक्वार्टर है और वर्ल्ड बैंक ध्यान रखना है कि ग्रुप ऑफ 5 इंस्टीट्यूशंस है, उसके बारे में मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। तो वर्ल्ड बैंक एक अकेला बैंक नहीं है, अलग-अलग 5 डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस से मिल करके वर्ल्ड बैंक बना है। और ये इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ है, यानी फाउंडेड इन जुलाई 1944। तो ये जो है एक ब्रेटन वुड्स जो कॉन्फ्रेंस हुआ था after the world war second, विश्व जो है पूरा जो वर्ल्ड जो है इस, इसकी व्यवस्था बनाए रखने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन की मांग हुई और उसी के अकॉर्डिंगली वर्ल्ड बैंक की एस्टेब्लिशमेंट हुआ है। और ध्यान रखना है कि ये ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस में वर्ल्ड बैंक का एस्टेब्लिशमेंट तो हो गई और आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ये भी ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के समय पे ही इसका एस्टेब्लिशमेंट होगा। अब देख लेते हैं इसका हेडक्वार्टर। हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में है। मेंबर्स कितने इसके? 189 कंट्रीज जो है इसके मेंबर्स हैं। और रिपब्लिक ऑफ नायरू जो है ये 189th country है, यानी लास्ट में जो ऐड हुआ है वो है रिपब्लिक ऑफ नायरू, ये याद रखना है। और ऑब्जेक्ट, वर्ल्ड बैंक का ऑब्जेक्टिव क्या है? ये लोन्स प्रोवाइड करना, गरीब देश जो पुअर कंट्रीज हैं या फिर डेवलपिंग या डेवलप्ड कंट्रीज को भी ये लोन्स प्रोवाइड करते हैं। वर्ल्ड बैंक के बारे में और कुछ रिपोर्ट्स के बारे में जान लेते हैं। देखो ये और भी कुछ रिपोर्ट्स जारी करता है, उसमें एक है global financial stability report, ease of doing business, ये हमने देख लिया अभी, और एक वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट्स, और भी बहुत सारे अराउंड नाइन प्लस जो रिपोर्ट्स ये है ये पब्लिश करता है, ये इशू करता है। तो ये आपको थोड़ा आइडिया होना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पर। Question number 17, according to the recent announcement of the health ministry about 50 crore citizens will be eligible for free COVID-19 testing and treatment under which scheme? यानी अभी हाल ही में कुछ अनाउंसमेंट हुआ है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ यानी स्वास्थ्य मंत्रालय ने अनाउंसमेंट किया है कि अब बहुत 50 करोड़ के आसपास सिटीजन्स जो है इनके फ्री में जो है कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग और ट्रीटमेंट होगा, यानी कोई अगर इन्फेक्टेड है तो उसका, उसका फ्री में ट्रीटमेंट होगा। तो ये कौन सी स्कीम के अंडर में ये ट्रीटमेंट होगा, अलाउ करेंगे? तो आपके पास थ्री सेकेंड से आंसर दीजिए। So the correct answer will be D, Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, answer D. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर, और यहाँ पे which Asian country has declared a state of emergency over corona virus, यानी कोरोना वायरस की वजह से एशिया में कौन सा ऐसा देश है जिसने स्टेट ऑफ इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी है वो अपने यहाँ पर। तो, तो करेक्ट आंसर देने की कोशिश कीजिए। So the correct answer will be B, Japan. अब समझ लेते हैं देखो यहाँ पे एशिया में अगर बात करें तो जापान है, इसने स्टेट ऑफ इमरजेंसी डिक्लेयर किया है। और हम अगर बात करें अफ्रीका, अफ्रीका में होगा इथोपिया, तो ये स्टेट ऑफ इमरजेंसी इन्होंने डिक्लेयर किया। अब state of emergency, lockdown, curfew, article 144, इनमें आपको काफ़ी कंफ्यूजन रहता है, तो वो हम यहाँ पे थोड़ा क्लियर कर लेंगे। देखिए पहले आते हैं आर्टिकल 144। आर्टिकल 144 क्या है कि यहाँ पे 4 या 4 प्लस लोग अगर किसी जगह पे इकट्ठे होंगे वहाँ पे तो उनको पनिशमेंट भी देते हैं, इवन जेल भी हो सकती है। तो यह है आर्टिकल, यानी यहाँ पे सिर्फ गैदरिंग से संबंधित है। आर्टिकल 144 हो सकता है किसी छोटे से कोई एरिया में लग जाए या फिर कोई सिटी में लग जाए, इसका जो है एरिया जो है बहुत ही कम होता है। फिर आता है कर्फ्यू।
कर्फ्यू ध्यान रखिए, थोड़ा थोड़ा सा आर्टिकल 144 से थोड़ा स्ट्रिक्ट है और कर्फ्यू में 144 इंक्लूड रहता है ऑलरेडी। तो कर्फ्यू में क्या होता है कि ये एक सिटी या दो चार सिटी या फिर कुछ बड़े जगह पे ये लगता है और इसमें क्या होता है कि कुछ दंगा फसाद हो जाने के कारण से वहाँ के जो जो जिस एरिया में जो लगता है कर्फ्यू, वहाँ के लोगों को बाहर, घर से बाहर निकलना भी अलाउड नहीं है, ठीक है। यानी यहाँ पे जो होता है इवन जो मार्केट जो है, स्कूल्स जो है, कॉलेज सब बंद हो जाते हैं, क्लोज्ड एंड अदर सर्विसेज जितने भी काम की सर्विसेज जो भी सब पूरी सस्पेंड हो जाती है। यानी कर्फ्यू में भी अगर आप अगर बाहर निकल जाते हो तो आपको या तो वो जो है पुलिस वगैरह डंडे वगैरह मार सकती है, या फिर अगर नहीं मानोगे तो आपको जेल भी हो सकती है। तो ये देखो इसका एरिया जो है 144 का छोटा है, कर्फ्यू का थोड़ा बड़ा है। अब अब आते हैं लॉकडाउन पे। लॉकडाउन ध्यान रखिए इसका एरिया इससे कर्फ्यू से बड़ा होता है, यानी कि अगर हम कहें पूरा स्टेट तो पूरा स्टेट पे लॉकडाउन डिक्लेयर होगा। और लॉकडाउन में ध्यान रखना यहाँ पर भी क्या होता है कि बाहर निकलना घूमना फिरना मना है, लेकिन मार्केट और अदर सर्विसेज जो है ये आपको उपलब्ध होगी, ये इसके लिए आप जा सकते हैं, आपको अलाउड है, ठीक है। यानी लिमिटेड एक्सेस आपको अलाउड है, आप जा सकते हैं, बाहर भी जा सकते हैं, लेकिन आप बाहर भी जा सकते हैं, लेकिन कुछ काम होना चाहिए, कुछ पर्पस होना चाहिए तो ही। इसका मेन रीज़न इसका क्या होता है कि इसको सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करवाने के लिए ये लॉकडाउन जो है इसका अनाउंसमेंट होता है, इसको लगाया जाता है। तो इसका एरिया बड़ा है। और आगे आते हैं हम स्टेट ऑफ इमरजेंसी पे। तो स्टेट ऑफ इमरजेंसी में ध्यान रखना ये बड़े लेवल पर होता है, ये एक स्टेट पे या फिर पूरे जो कंट्री पे लग सकता है। और इसका मेन रीज़न क्या होता है कि नेशनल डेंजर अगर हो, किसी भी मतलब राष्ट्रीय आपदा अगर आ जाए तो ये स्टेट इमरजेंसी लगती है। तो इसमें क्या होता है, गवर्नमेंट क्या करेगी, सस्पेंड कर देगी सारे जो है नॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर्स है सारे ये इनको सस्पेंड कर देगी। यानी आप जैसे हम कहें अगर हमें फंडामेंटल राइट्स उपलब्ध है कि फ्रीली हम कहीं पर भी आ सकते हैं, जा सकते हैं, रह सकते हैं, तो सारे स्टेट ऑफ इमरजेंसी सारे खत्म हो जाएँगे। और जैसे कि जो स्टेट कहेगा, यानी यहाँ के जैसे हम कहें महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र की गवर्नमेंट जो कहेगी वो, और अगर इंडिया में अगर बात करें तो इंडियन गवर्नमेंट जो कहेगी वो सब पे एप्लीकेबल होगा, वो सबको मानना पड़ेगा, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे। मेक श्योर, मेक श्योर एक डायग्नोस्टिक किट है, तो make sure a diagnostic kit was recently in news, it is developed to diagnose which type of disease given below. यानी ये जो नीचे दिए गए हैं इनमें से कौन सी जो है बीमारी है उसको मापने के लिए मेक श्योर नाम का एक किट जो है इन्वेंट किया गया है। So the correct answer will be D, COVID nineteen. यहाँ पर देखिए डी, ये जो ये रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट किट है, ये कौन सा मेक श्योर, और इसको डेवलप किया गया है कि कोविड नाइन्टीन से जो इन्फेक्टेड पर्सन है उनका जल्द से जल्द पता लगाने के लिए, ताकि उनका समय पर उनका जो है उपचार किया जा सके। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। Which country is the largest producer of hydroxychloroquine accounting for nearly seventy percent of annual global production. यानी कि जो पूरा ग्लोबल प्रोडक्शन, पूरा ग्लोब जो है, पूरा अर्थ जो है, इस पे जितना भी हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन का जो प्रोडक्शन होता है उसका 70% कोई एक कंट्री है वो प्रोडक्शन कर देती है, तो वो कौन सी कंट्री है?
इसका आंसर दीजिए। So the correct answer will be B. So that's all for today. If you like my videos, please like, share and subscribe. Bye bye, have a nice day.